Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. हमारा जो चैप्टर चल रहा था राजस्थान के वस्त्र, जिसमें हमने पुरुषों के वस्त्र, आदिवासियों के वस्त्र जो है वह पढ़ लिए थे। नेक्स्ट जो है महिलाओं के वस्त्र, महिलाएँ जो है वो कैसे परिधान जो है वह धारण करती हैं। तो सबसे पहले जो है पोमचा। पोमचा क्या होता है? तो ये एक तरीके की जो है एक ओढ़नी होती है, ठीक है। क्या होती है? ओढ़नी होती है। और इसे कौन ओढ़ता है? इसे नवजात शिशु की माँ जो है वह ओढ़ती है और यह मातृ पक्ष की ओर से ही आता है। तो लाल गुलाबी व लाल पीले रंगों से बनी ओढ़नी पोमचा कहलाती है। बच्चे के जन्म पर मातृ पक्ष की ओर से यह दिया जाता है। जहां बेटे का जन्म होता है तो पीला पोमचा आता है और बेटी के जन्म पर गुलाबी पोमचा आता है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखें क्योंकि ये दो पॉइंट जो है वही एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं कि पीला पोमचा जो है कब आता है, जब बेटे का जन्म होता है, और गुलाबी पोमचा कब आता है, बेटी के जन्म पर। तो कभी जो है एग्जाम में कंफ्यूजन हो तो ध्यान रखना कि जो लड़कियां होती हैं उनको गुलाबी रंग जो है वह बहुत पसंद होता है, ठीक है, लड़कों को कम पसंद होता है, तो ऐसे याद रख पाएंगे, ठीक है। तो बेटी के जन्म पर गुलाबी पोमचा, तो दूसरा जो है वह खुद ही ध्यान में आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो वस्त्र है पंवरी। पंवरी जो है दुल्हन की ओढ़नी होती है, जो दुल्हन ओढ़नी ओढ़ती है उसे पंवरी कहते हैं और यह अधिकतर लाल गुलाबी रंग की होती है, ठीक है, लाल रंग की भी होती है और गुलाबी रंग की भी होती है। तो ये ध्यान में रखें कि पंवरी क्या होती है। पोमचा क्या होता है? ओढ़नी होती है। पंवरी ये भी ओढ़नी होती है। पोमचा नवजात शिशु की माँ ओढ़ती है और पंवरी जो है एक दुल्हन ओढ़ती है। नेक्स्ट देखिए दामणी। दामणी जो है महिलाओं की लाल रंग की ओढ़नी होती है, ठीक है, महिलाओं की लाल रंग की जो ओढ़नी है उसे दामणी कहा जाता है। एक जो शब्द होता है वह होता है दामड़ा, ठीक है, दामड़ा। दामड़ा क्या होता है? वह तो एक तरीके का आभूषण होता है जो कि अंगुलियों में पहना जाता है, ठीक है, अंगूठी होती है उसे दामड़ा कहते हैं, ठीक है, अंगुलियों में पहनी जाती है। लेकिन ये है दामणी, ये है ओढ़नी। अब यही एग्जामिनर जो है वो आप लोगों को कंफ्यूज करेगा। क्या करेगा कि दामणी और दामड़ा जो है वह साथ में दे दिया जाएगा और पूछेगा कि इसमें से कौन सा जो है महिलाओं का वस्त्र नहीं है। तो वहां पर दामड़ा जो है वह क्या है, अंगुली में पहने जाने वाला एक आभूषण है और दामणी क्या है, ओढ़नी। ऐसे भी याद रखा जा सकता है, दामणी में यहाँ देखिए बड़ी ई की मात्रा है और ओढ़नी में भी बड़ी ई की मात्रा आती है।
कुर्ती व कांचली शरीर के ऊपरी भाग पर पहना जाने वाला वस्त्र है और अधिकतर जो राजपूत महिलाएँ होती हैं वह धारण करती हैं। पहले कांचली जो है वह पहनी जाती है और उसके ऊपर जो है कुर्ती पहनी जाती है, फिर उसके ऊपर जो है जो चुंदड़ी होती है वह पहनी जाती है, ठीक है। कांचली के ऊपर कुर्ती पहनते हैं और कुर्ती जो है उसके ऊपर जो है ओढ़नी ओढ़ी जाती है, ठीक है। नीचे लहंगा पहना जाता है। तो ये कुछ वस्त्र हैं जिन्हें आप याद में याद रखें कि कुर्ती और कांचली जो है वह कहाँ पहनी जाती है, शरीर के ऊपरी भाग में पहना जाने वाला वस्त्र है। तिलका, तिलका जो है वह मुस्लिम महिलाओं का वस्त्र है। याद में रखना है इसे कि तिलका क्या है, यह एक ऐसा वस्त्र है जिसे मुस्लिम महिलाएँ पहनती हैं। फूल की साड़ी, तो फूल की साड़ी जो है वह जोबनेर की बहुत फेमस है, ठीक है। साड़ी जो है फूल की वह जोबनेर में बहुत प्रसिद्ध है। उसके बाद देखिए लहरिया, लहरिया जो कि सावन के माह में पहनी जाती है, ठीक है, और विशेषकर तीज के अवसर पर राजस्थान की स्त्रियाँ जो हैं लहरिया भात की ओढ़नी पहनती हैं। वहीं पुरुष जो हैं वो लहरिया पगड़ी पहनते हैं, ठीक है। तो लहरिया कब पहना जाता है? सावन माह में, ठीक है, तीज पर पहना जाता है। तो लहरिए में भी देखिए कई जो है रंग आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर जो शुभ अंक होते हैं एक, दो, तीन, पाँच और सात रंग, तो इनमें जो है रंगे जाती है लहरिया, ठीक है। जो पाँच संख्या जो है वो बहुत ज्यादा शुभ मानी जाती है। पाँच रंग की लहरिया जो है वह विवाह के अवसर पर, मांगलिक अवसर पर जो है वह पहनी भी जाती है, ठीक है। लहरिया जो है वह ऐसा नहीं होता है कि जो है सावन माह में ही पहना जाता है, यानी सावन माह में तो फेमस है कि लहरिया पहनते ही हैं, लेकिन लहरिया का ये भी होता है कि ये जो है मांगलिक अवसरों पर भी पहना जा सकता है। उसके बाद देखिए मोठड़ा। मोठड़ा लहरिए की धारियाँ जब एक दूसरे को काटती हुई बनाई जाती हैं तो उसे मोठड़ा कहते हैं। हमने पढ़ा था एक मोठड़े की पगड़ी, तो जो कि विवाह के अवसर पर पहनी जाती है मोठड़े की पगड़ी। वहीं ये क्या है? मोठड़ा। लहरिए की धारियाँ जब एक दूसरे को इस तरीके से जो है वो काटती हुई बनाई जाती हैं तो उसे क्या कहते हैं? उसे मोठड़ा कहते हैं। नेक्स्ट देखें धनक। तो धनक क्या होता है? बड़ी बड़ी चौकोर बूंदों से युक्त अलंकरण जो है वो धनक कहलाता है, ठीक है। याद रखेंगे धनक क्या है, जिसमें बड़ी बड़ी चौकोर बूंदों से युक्त अलंकरण जो है वह क्या कहलाता है? धनक कहलाता है। नेक्स्ट देखिए पटोदा का लुंगड़ा।
ये क्या है? एक तो ये शेखावटी क्षेत्र में पहना जाता है, ठीक है, मुकुंदगढ़ व लक्ष्मणगढ़ में पहना जाता है और यह कैसा होता है? पीले पोमचे जैसा ही होता है, यानी पीला पोमचा जो है, जो एक ओढ़नी का प्रकार है और उसमें जो है वो कमल फूल जो है वह बने होते हैं और नवजात शिशु की माँ जो है वह पोमचा ओढ़ती है। तो उसी तरीके से ही पटोदा का लुंगड़ा होता है, ठीक है। कहाँ पहना जाता है ये पूछा जा सकता है, मुकुंदगढ़ और लक्ष्मणगढ़ में पहना जाता है पटोदा का लुंगड़ा। नेक्स्ट देखिए चीड़ का पोमचा। तो चीड़ का पोमचा जो है वो हाड़ौती क्षेत्र की जो महिलाएं हैं और वो भी कौन? विधवा, विधवाओं द्वारा पहना जाने वाला काले रंग की ओढ़नी होती है। तो काले रंग जो है जो कि शुभ नहीं माना जाता है, तो वह काला रंग जो है उसकी ओढ़नी कौन ओढ़ती हैं? विधवाएं ओढ़ती हैं। और कहाँ की? हाड़ौती क्षेत्र की, तो उसे चीड़ का पोमचा कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद एक चुनरी आती है, यानी कि चुनरी में भी जो बंधेज की चुनरी होती है वह बहुत ज्यादा फेमस है। जोधपुर की और शेखावटी क्षेत्र में जो बंधेज चलता है वो इतना ज्यादा लोकप्रिय है कि बाहर से जो है लोग आकर जो है इनकी खरीदारी करते हैं, क्योंकि एक तो बहुत ही चमकीली होती है, दूसरी टिकाऊ होती है, काफी लंबे समय तक ये चलती है और इस पर बहुत ही बारीक काम जो है वह किया भी जाता है। तो कोई भी मांगलिक कार्य जो है वो बिना चुनरी के तो नहीं होता है। तो चुनरी जो है वह भी बहुत फेमस है, विशेषकर जोधपुर की बनी चुनरी जो है वह बहुत ज्यादा चलती है। तो यहाँ हमने राजस्थान के वस्त्र जो है वह पढ़ लिए हैं। अब देखिए एक बात जो है वह आप समझ लीजिए कि राजस्थान का जो art and culture है उसका कोई भी अंत नहीं है। आप कितना भी इसको पढ़ लो आपको कम ही लगेगा। कोई भी आप मार्केट से बुक लेके आओगे तो वहां आपको कई वर्ड ऐसे मिल जाएंगे जो हमने नहीं पढ़े हैं, ठीक है, और आपने भी नहीं पढ़े हैं। तो एग्जाम में यदि एक दो क्वेश्चन जो है वो हटके आ भी जाता है तो बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो क्वेश्चन आपके लिए नया होगा वो सभी के लिए नया होगा, ठीक है। हम यहाँ पर ऑथेंटिक बुक की ही बात कर रहे हैं तो हम केवल वही लेकर चल रहे हैं। आप लोग इसके अलावा भी पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, लेकिन बच्चे जो हैं वो क्या करते हैं कि जो भी मैटर उनके पास होता है अवेलेबल उसको बार-बार पढ़ने की बजाय जो क्या करते हैं कि मार्केट से और भी मैटर खरीद के लेके आ जाते हैं और भी जो है कोर्स खरीद लेते हैं। वो सोचते हैं जितना ज़्यादा हम एक्स्ट्रा पढ़ेंगे उतना ज़्यादा हमें फ़ायदा होगा, लेकिन तभी क्या होता है जो पुराना जो मैटर होता है उसे धीरे-धीरे भूल जाते हैं और एग्जाम में क्या हो जाता है, कंफ्यूजन हो जाता है कि ये सही है या ये सही है। तो हमेशा जब भी पढ़ाई करो तो सबसे पहले एक चीज को लेकर पढ़ो, ठीक है, भटको मत, इधर से उधर जो है वो ज्यादा मत भटको। ये पढ़ लिया है तो इसे ही बार-बार पढ़ो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.